ओम सिरी गनेशाइन अम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अप्रेल सौंबार के रासी फल्क के बारे में कि हा दिन उम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नैना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तों आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकर्टी और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तों आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अटकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी जिस्तों साती सात आज आपके लिए दूर की यात्राइं भी होगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होगी और उनके दोवरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साती सात आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लेशनल कंपनियों में कार्य करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर्ण होने की संभावना है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती है भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा है अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल है साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके प्रिणाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिलचस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावनाइं उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेस के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश सकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत् किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़े जह दोस्तों ऑफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण ऑफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता हैं सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आपका जीवन साथी आपको आपके प्रते क कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साती के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन सा साती के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तो साती साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अड्यल रवया मत अपनाईए और हवा के रुको को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनिको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेग जी हां दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो घर में के गिरहों की यूती आपके स्वास्थ को प्रभावित कर सकती है इसलिए एक निय खुग करें वयाम करें सुष्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इश्णान आदिशनिरवत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के नुशार अपने शामर्थ के नुशार चावल दूद या फिर चांदी का दान क जहां दोस्तों ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन होने के साथ साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है इससे जीवन में तरक्की की राहें लगातार खुलती चली जाती हैं जहां दोस्तों ऐसा करने से भगवान भुलेनात के अशिरवाद से आपको जल्द ही सुब फलो क की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें झाल